नमस्कार साथियों, मैं मनीष मेवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। तो हम लोग कक्षा 12 की राजनीति विज्ञान पढ़ रहे थे सत्र 2023-24 के लिए, और हम लोग ने शुरुआत कर दिया था अध्याय एक शीत युद्ध का दौर। और शीत युद्ध के दौर में आज है हमारा लेक्चर नंबर टू। आइए जानते हैं कि आज हम क्या क्या टॉपिक्स कवर करेंगे। तो आज हम लोग कवर करेंगे विचारधारा की लड़ाई। जैसे कि मैंने लास्ट लेक्चर में भी आप लोगों को समझाया था, सिर्फ और सिर्फ जो शीत युद्ध हो रहा था वो ताकत की लड़ाई नहीं थी कि कौन ताकतवर है। यहाँ पर बात होगी विचारधारा की, और कौन सी विचारधाराओं की बात होगी ये हम लोग पहले जान चुके हैं और आज और एक बार डिस्कस कर लेंगे। फिर हम पढ़ेंगे कि शीत युद्ध क्या है, एग्जैक्टली शीत युद्ध क्या है, कोल्ड वॉर किसे कहा गया वो भी जानेंगे, और फिर डिस्कस करेंगे हमारे एमसीक्यूज और जो कल के लेक्चर में मतलब लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया थे उनके आंसर्स भी मैं आज डिस्कस करूंगा। चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को और जानते हैं कि विचारधारा की लड़ाई क्या है। विचारधारा की लड़ाई या हम कह सकते हैं कि जो आइडियोलॉजी रही, ठीक है, उनके बीच में क्या कॉन्फ्लिक्ट रहा, ठीक है। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर मुख्यतः दोनों ही जो महाशक्तियां हैं, अमेरिका और सोवियत संघ, दोनों ही अपनी विचारधाराओं को पूरी दुनिया में फैलाना चाहती है। अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा की अगुवाई कर रही है, तो वहीं सोवियत संघ समाजवादी और साम्यवादी विचारधारा की अगुवाई कर रहा है। और आज और जानेंगे कि इन दोनों की क्या विचारधारा है, दोनों की विचारधाराओं में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है, उसको डिस्कस करेंगे। शीत युद्ध सिर्फ जोर आजमाइश, सैनिक गठबंधन अथवा शक्ति संतुलन का मामला भर नहीं था। देखो, जहां भी हम बात करते हैं युद्ध की बात करें, अगर हम कह रहे हैं वॉर हो रहा है, तो देखिए लड़ाई में सीधी सी बात यही है कि जोर आजमाइश लगाई जाएगी, अपना पूरा जोर लगाया जाएगा, जितनी वो ताकत लगा सकते हैं उस युद्ध को जीतने के लिए उतनी ताकत लगाई जाएगी। सैनिक गठबंधनों की बात होगी कि हमारी सेना ज्यादा है, जैसे मान लीजिए दो देशों के बीच में युद्ध हो रहा है तो दोनों देश कोशिश करेंगे कि दुनिया के ज्यादा से ज्यादा देशों की जो सेना है वो उनको समर्थन करे। शक्ति संतुलन की बात हो, पावर को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे कि भाई ये देश ज्यादा पावरफुल है ये हमें सपोर्ट करे, ये देश ज्यादा पावरफुल है ये हमें सपोर्ट करे। सिर्फ यही मामला नहीं है शीत युद्ध, हर युद्ध में ये चीजें होती है और हो सकता है शीत युद्ध में भी ये सब कुछ हुआ है कि दोनों महाशक्ति अपने जोर लगाने की कोशिश कर रही है, सैनिक गठबंधन की बात कर रही है, शक्ति संतुलन की बात करें, पर इससे बढ़कर के है शीत युद्ध, इसीलिए इसको नाम शीत युद्ध दिया गया है। बल्कि इसके साथ साथ विचारधारा के स्तर पर भी एक वास्तविक संघर्ष जारी था। तो ये सब कुछ तो था ही, क्योंकि शब्द युद्ध का इस्तेमाल हुआ है तो ये सब तो आम बातें हैं, ये तो युद्ध के साथ जुड़ी हुई है। परंतु शीत युद्ध में एक जो विशेषता थी वो ये थी कि यहाँ पर विचारधारा के लिए भी संघर्ष चल रहा था, आइडियोलॉजी के लिए भी लड़ाई चल रही थी, विचारधारा की बात हो रही थी कि जो वास्तविक संघर्ष है वो विचारधारा का है कि पूरी दुनिया हमारी विचारधारा को माने। पूंजीवादी लोग जो है वो अमेरिका को सपोर्ट कर रहे थे और जो समाजवादी साम्यवादी लोग हैं वो सोवियत संघ को सपोर्ट कर रहे थे। विचारधारा की लड़ाई जारी थी। पूरे विश्व में राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक जीवन, देखिए अभी हम लोग यहाँ पे जानेंगे कि जो अमेरिका की विचारधारा है वो सामाजिक या राजनीतिक रूप से किस प्रकार से है और आर्थिक रूप से किस प्रकार से है।
और सोवियत संघ की विचारधारा सामाजिक और राजनीतिक रूप से किस प्रकार से और आर्थिक रूप से किस प्रकार से। तो इनकी विचारधाराओं के अनुसार ये लोग चाहते थे कि हमारी विचारधारा पूरे विश्व में राजनीतिक रूप से फैले, आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से, मतलब पूरे विश्व में जो हो हमारी विचारधारा का बोलबाला हो। मतलब समाजवादी चाहते हैं कि जैसे हमारे यहाँ पे राजनीति है, politics है, वैसी politics पूरी दुनिया में हो, जैसी हमारी अर्थव्यवस्था है, जैसे यहाँ का सामाजिक जीवन है, वैसा हर जगह हो। पूंजीवादी अपने हिसाब से चाहते हैं और समाजवादी अपने हिसाब से चाहते हैं। तो जो समाजवाद का समर्थक होगा वो सोवियत संघ का समर्थक होगा, और जो पूंजीवाद का समर्थक होगा वो अमेरिका का समर्थक होगा। और दोनों के समर्थक जो होंगे दोनों के साथ खड़े हैं और दोनों महाशक्तियां उनके साथ खड़ी है कि तुम पर हम बिल्कुल भी आंच नहीं आने देंगे। ये देखिए, ये एक मानचित्र दिया है आपको। ये जो पीला, जो येलो कलर में आपको पूरा मानचित्र देखने को मिल रहा है, ये सब किसके हैं? ये सब हैं भैया अमेरिका के साथी। किसके साथी हैं? अमेरिका के। रेड रेड वाला जो देखने को मिल रहा है ये आपको दिखेगा सोवियत संघ का या रशिया का। देखिए रेड यहाँ पे कलर क्यों दिखाया गया है, एक तो हम देख सकते हैं कि साम्यवादी दल आप देखते हैं तो उनका जो रंग है वो लाल ही है। जैसे आप भारत में भी देखेंगे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, तो अगर उनका जो चिन्ह है, उनका जो चुनाव चिन्ह है, उसमें भी देखेंगे तो उनका पहले रेड फ्लैग है और फिर उसमें कुछ यूं प्रकार सा हथौड़ा और वो बना हुआ है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा किनका है, सोवियत संघ वालों के लिए, और ये अमेरिका को सपोर्ट करने वालों के लिए। शीत युद्ध क्या है? दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक हुआ। कब हुआ? 1939 से 1945 तक हुआ। एक तरफ थे मित्र राष्ट्र और दूसरी तरफ थे धुरी राष्ट्र, ठीक है ना। धुरी राष्ट्र, मित्र राष्ट्र में कौन कौन है? अमेरिका है, सोवियत संघ है, ब्रिटेन है और फ्रांस है, ठीक है। और इधर कौन है? जर्मनी, इटली और जापान। यही बात मैंने आपको लेक्चर वन में भी बताई थी कि अमेरिका और सोवियत संघ दोनों एक ही टीम में है और ये मित्र राष्ट्र वाली टीम जीत जाएगी और धुरी राष्ट्र हार जाएंगे, ठीक है ना। एक्सिस पावर हार जाएगी और ये जो है एलाइज पावर है ये जीत जाएगी। तो अब जब अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में तनातनी कहां से होगी? जब अमेरिका जापान के दो बड़े शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे क्या कर देगा, परमाणु, परमाणु बम गिरा देगा, उससे फिर सोवियत संघ में और अमेरिका में नाराजगी उत्पन्न होगी। इस युद्ध में विश्व के लगभग सभी ताकतवर देश शामिल थे। देखो विश्व युद्ध क्यों कहा गया कि विश्व में एक तो जितने बड़े ताकतवर देश है वो शामिल है और इसका प्रभाव कहीं ना कहीं पूरे विश्व पर ही हुआ है। क्योंकि अगर आप देखेंगे ये ऐसे देश है जिनके ज्यादातर देशों में एशिया और अफ्रीका में उपनिवेश बना रखे हैं। जैसे अगर मैं बात करूं ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन के उपनिवेश, हम भी उपनिवेश थे, भारत उपनिवेश था ब्रिटेन का, वो यहाँ पर राज कर रहे थे द्वितीय विश्व युद्ध तक तो कर रहे थे, हम तो 1947 में आजाद हुए। तो एशिया और अफ्रीका के ज्यादातर देश जो हैं वो इन देशों के क्या थे, उपनिवेश रहे हैं। तो उस समय जब ये लड़ाई लड़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष से रूप से ये जो देश है ये भी कहीं ना कहीं इनमें शामिल है। जैसे कि हम लोग बात करें विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो उसमें भारत से जबरन भर्ती ब्रिटिशर्स ने करवाई और अपनी तरफ से, ब्रिटेन की तरफ से क्या है, युद्ध लड़वाया था प्रथम विश्व युद्ध। तो यहाँ पे पूरी दुनिया के ताकतवर देश शामिल थे और सभी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए थे।
यह युद्ध यूरोप से बाहर के इलाके में भी फैला और इसका विस्तार दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, बर्मा जिसे अब म्यांमार कहा जाता है, तथा भारत के पूर्वोत्तर के कुछ हिस्सों तक था। तो देखो अब ये युद्ध यूरोप से भी बाहर पहुंचा। प्रथम विश्व युद्ध जो था वो यूरोप से, द्वितीय विश्व युद्ध जो है वो यूरोप से बाहर पहुंचा। इसका विस्तार दक्षिण पूर्व एशिया, देखिए दक्षिण वाला जब ये मैप आप देखेंगे तो इधर वाला जो एरिया है यहाँ पे इंडिया मिल जाएगा और इधर का जो नीचे का एरिया है इसे दक्षिण पूर्व एशिया या पहले जैसे बर्मा कहा जाता था या म्यांमार आज कहते हैं, और भारत के जो पूर्वोत्तर है वहां तक भी ये युद्ध के कुछ अंश पहुंचते हैं। इस युद्ध में बड़े पैमाने पर जनहानि और धनहानि हुई। तो इस युद्ध लड़ाई कोई सी भी हो उसमें लोग भी मारे जाएंगे, आर्थिक रूप से भी नुकसान होगा और दोनों ही टीमों का होता है, चाहे कोई भी जीते कोई भी हारे, पर नुकसान दोनों का ही होगा। तो काफी तो जनहानि हुई, जनहानि का अर्थ क्या हो गया, काफी लोग मारे गए, और काफी धन हानि हुई। धन हानि का मतलब है काफी पैसों का नुकसान हुआ, खूब खर्चे हुए। क्यों? क्योंकि हर देश चाहता था कि हमारी वाली टीम जीत जाए और हम पावरफुल बन करके निकले, और पावरफुल बनने के लिए उन्होंने खूब अंधाधुंध तरीके से क्या हुआ, डिफेंस पे पैसा खर्चा करा और खूब धन की जो है हानि करवाई और काफी लोग मारे गए, हजारों लाखों की संख्या में प्रथम युद्ध और प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध में मारे जाते हैं। तो काफी जनहानि इन युद्धों में होती। 1914 से 18 के बीच हुए पहले विश्व युद्ध ने विश्व को दहला दिया था, लेकिन दूसरा विश्व युद्ध इससे भी ज्यादा भारी पड़ा। देखो जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ 1914 से 1918 तक, उसने पूरी दुनिया को एक बार हिला डाला था, ठीक है। परंतु जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ वो तो और भी ज्यादा खतरनाक और भी ज्यादा भयंकर था। मतलब पहले वाले ने पूरी दुनिया को हिला डाला था, सोचो दूसरे वाले ने क्या करा होगा, और भी स्थिति काफी खतरनाक हो गई होगी। और जैसे ही जब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होता है, और जब शुरुआत होती है शीत युद्ध की शुरुआत होती है, कोल्ड वॉर की शुरुआत होती है। ये कोल्ड वॉर तो बाद में नाम आया है, उस समय तो ऐसा ही लग रहा था बस अब नहीं, अब हो जाएगी लड़ाई, अब छिड़ा तीसरा विश्व युद्ध, अब छिड़ा तीसरा विश्व युद्ध। और अब तो पहले से टीमें भी बनना शुरू हो गई थी। अब सोवियत संघ स्पष्ट रूप से कह रहा था कि जो समाजवादी साम्यवादी देश है उनको अगर अमेरिका ने छूने की भी कोशिश करी तो हम अमेरिका को बर्बाद कर देंगे। अमेरिका कह रहा है जो पूंजीवादी देश है अगर उनको सोवियत संघ ने परेशान करा तो हम उनको बर्बाद कर देंगे। अब तो ओपनली चैलेंज हो रहा था और ओपनली टीम बन रही थी। प्रथम विश्व युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध में तो ऐसा नहीं था कि टीमें बनेगी पहले, यहाँ तो शीत युद्ध में तो पहले पूरी टीम बना करके पूरी प्लानिंग करी जा रही है। नाटो संगठन के बारे में हम पढ़ेंगे, नॉर्थ एटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे, जो किसने बनाया था, अमेरिका ने बनाया था। तो तैयारी पूरी थी, ये एक सैनिक गठबंधन था। इधर वॉर्सो पैक्ट करा गया सोवियत संघ के द्वारा, वॉर्सो पैक्ट या वॉर्सो संधि जिसे कहा जाएगा सोवियत संघ के द्वारा। तो सबकी तैयारी अपनी थी, पूरी तैयारी चल रही थी, देशों को जोड़ने की कोशिशें हो रही थी, हथियार जुटाए जा रहे थे, क्यूबा मिसाइल संकट जैसी स्थितियां हो रही थी। बस तैयारी थी कि युद्ध होगा, युद्ध होगा, युद्ध होगा, पर युद्ध हुआ नहीं। तीसरा विश्व युद्ध अगर छिड़ जाता तो और भी बुरी स्थिति होती, क्योंकि प्रथम ने और द्वितीय ने पूरी दुनिया को हिला डाला था। और इस प्रथम विश्व युद्ध में जितने यूरोप के देश हैं उनको तो नुकसान हुआ सो हुआ, अब वो यूरोप वालों ने क्या है भाई, जितने भी एशिया अफ्रीका के देश हैं उनको तो बर्बाद कर दिया यूरोप वालों ने, और यूरोप वाले इन युद्धों में बर्बाद हो गए। अगर तीसरा विश्व युद्ध हो जाता तो और भी बुरी स्थिति सभी देशों की हो जाती। दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति, शीत युद्ध की शुरुआत हुई, ठीक है। तो जैसे ही दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति होती है वैसे ही क्या हो जाता है, शीत युद्ध की शुरुआत हो जाती है। मतलब विश्व युद्ध खत्म हुआ और शीत युद्ध की शुरुआत हो गई, वहीं से आप उसकी शुरुआत मान लीजिए।
अगस्त 1945 में अमेरिका जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए और जापान को घुटने टेकने पड़े। देखो अब जापान धुरी राष्ट्रों में है, ठीक है, और अमेरिका मित्र राष्ट्रों में। अब अमेरिका ने क्या करा, जापान के दो शहर है हिरोशिमा और नागासाकी, वहां पर परमाणु बम गिराए। कब गिराए? अगस्त 1945 में गिराए और जापान ने फिर सरेंडर कर दिया। और कहा भी जाता है कि जापान इतना सरेंडर हो गया कि उसके बाद उसने किसी भी प्रकार का डिफेंस रखना बंद कर दिया। और उन्होंने अपने संविधान में ये बात कही है कि हमारा देश का संविधान शांति का संविधान है और हम किसी भी प्रकार की सैन्य शासन व्यवस्था अब हमारे देश में नहीं रखेंगे, हम किसी प्रकार की सेना वेना हम नहीं रखेंगे। उन्होंने अपने देश को जो आगे बढ़ाया, तरक्की करी है जापान ने, वो पूरी अर्थव्यवस्था पर करी है, पूरी इकोनॉमी को उन्होंने गजब ही डेवलप करा है। जापान के दो शहरों में हिरोशिमा नागासाकी में गिराया, इन्होंने सरेंडर कर दिया। कितना सरेंडर करा वो मैंने आपको बता दिया। और कहा जाता है कि इन परमाणु बमों का आज तक इफेक्ट है, हिरोशिमा नागासाकी में आज तक इफेक्ट है। परंतु सवाल ये उठता है कि अमेरिका ने इटली पर क्यों नहीं गिराए, जर्मनी पर क्यों नहीं गिरा? क्योंकि कहा जाता है कि जर्मनी कहीं ना कहीं इस द्वितीय विश्व युद्ध का जन्मदाता था, हिटलर जन्मदाता था, तो फिर जर्मनी पे क्यों नहीं गिरा है, अमेरिका ने जापान पे क्यों गिरा है? तो देखिए कहीं ना कहीं कोई भी घटना होती है तो उसका कुछ ना कुछ इतिहास होता है, कुछ ना कुछ उसकी history होती है, उस लिंक को समझते हैं। देखिए एक्चुअल में क्या हुआ कि 1941 की बात है, 1941 में अमेरिका में एक जगह है पर्ल हार्बर, पर्ल हार्बर, तो वो ऐसा स्थान है जहाँ पर जो नेवी का आप कह सकते हो कि कैंप है, ठीक है, वहाँ पे नेवी की जहाज जहाज ये सब कुछ रहता है, एक नेवी का कैंप है अमेरिका का, और नेवी एक डिफेंस का हिस्सा है। जापान ने अमेरिका के पर्ल हार्बर पर जाकर के अटैक कर दिया और जब पर्ल हार्बर पर अटैक कर दिया तो अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में एंटर हो जाता है। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि उस चीज का बदला लेने के लिए भी अमेरिका ने जापान पर दो बॉम्ब गिराए होंगे। हिरोशिमा नागासाकी दो शहर है, वहां पर बॉम्ब गिराए और जापान को बर्बाद करने की कोशिश करी गई होगी, उनको सरेंडर करवाया गया। परंतु अब मेन बात यहां पर यह थी कि जापान पर बम गिराने से नाराजगी किसको हुई? सोवियत संघ को नाराजगी हुई, क्योंकि सोवियत संघ क्या चाहता था कि जापान भी एशिया में, हम भी एशिया में, एशिया प्लस एशिया भाई भाई, ठीक है। तो अब वो जो भाई भाई, इन भाई भाई के बीच में क्या है, ये अमेरिका ने बिल्कुल खाई बना दी है। तो इस खाई क्यों बनाई? नहीं तो हम दोनों, मैं जापान पे राज करता, मैं जापान को बड़े भाई की तरह सुरक्षित करता, ठीक है, मैं जापान पे अपनी समाजवादी साम्यवादी जो विचारधारा है उस विचारधारा को फैलाता। परंतु यहाँ पर अमेरिका ने उन पर अटैक करके यह दर्शा दिया है कि अमेरिका ज्यादा पावरफुल है, अमेरिका ज्यादा ताकतवर है, अमेरिका की जो विचारधारा है वो ज्यादा ताकतवर है। अमेरिका ने जापान को सरेंडर करने के लिए काम नहीं करा, बल्कि क्यों करा है, सोवियत संघ के विचारधारा को बढ़ने से रोकने के लिए काम करा है, सोवियत संघ का वर्चस्व बढ़ने से का रोकने के लिए काम करा है। तो यहाँ पर अब अमेरिका और सोवियत संघ नाराज हो जाएंगे, बेचारा जापान बोलेगा बॉम्ब गिरा हम पर, बर्बाद हुए हम, सैन्य शक्ति छोड़ी हमने, और नाराज सोवियत संघ हो रहा है। वाह वाह प्रभु वाह, ये क्या बात हुई, सोवियत संघ को क्यों नाराजगी? अरे हमारा नुकसान हुआ है, तुम इतना क्यों नाराज हो? और अब इतना नुकसान हो गया तो भी तुम राज करके कौन सा भला करते, तो क्यों नाराज हो रहे हो, मस्त रहो। पर इन्होंने शीत युद्ध की शुरुआत करी ली।
दूसरे विश्व युद्ध का अंत हुआ। तो जैसे हिरोशिमा नागासाकी में बम गिराए गए, दूसरे विश्व युद्ध का अंत हो जाता है 1945 में। ये तस्वीरें हैं विध्वंस की, जो विध्वंस हुआ, जो खतरनाक जो नुकसान हुआ उसकी देखो। देखिए यहाँ बिल्डिंगें गिर रही है, ये जो मा-, मापा गया कि कितना ज़्यादा उसका लॉस हुआ है, ये सब भी देख, तस्वीर देखिए, ये सारी तस्वीर आपकी एनसीईआरटी से ही ली गई है। और एक दो बच्चे ने कमेंट करके ये कहा कि सर जो कार्टून्स है उन कार्टून्स के ऊपर भी आप वीडियो बनाइएगा, बिल्कुल बनाएंगे, आप चिंता ना करें। या तो चैप्टर के एंड में अपन डिस्कस कर लेंगे, नहीं तो क्या होता है कि हम पूरी किताब का एक साथ कार्टूनों की वीडियो बना देंगे, वो डिस्कस कर लेंगे, चिंता ना करें। या लेक्चर्स के साथ होगा तो मैं लेक्चर्स के साथ अटेंड कर दूंगा, कार्टून्स में आपको करवा दूंगा। ये विध्वंस की तस्वीरें हैं, आपकी एनसीईआरटी में है, आप इनको देखिएगा। और ज़्यादा आपको इनका डिस्क्रिप्शन चाहिए तो आपकी एनसीईआरटी में इनके बारे में लिखा हुआ है, ये कहाँ की तस्वीर है, कहाँ का क्या है, सब कुछ। पर देखिए कितना नुकसान, अ, द्वितीय विश्व युद्ध में हुआ है। अब सोवियत संघ के समर्थकों का तर्क देखो, अब यहाँ पे क्या हो गई, तनातनी हो गई, बॉम्ब किस पे गिरा, जापान पे गिरा, ठीक है, और नाराज कौन हो गया, सोवियत संघ हो गया। तो अब अमेरिका नाराजगी किससे, अमेरिका से। तो अब एक तरफ अमेरिका वाले और एक तरफ सोवियत संघ वाले। तो सोवियत संघ वाले क्या कह रहे हैं कि अमेरिका ने गलत करा है, अमेरिका को परमाणु बम नहीं गिराने चाहिए। तो अब जो सोवियत संघ को जो समर्थन कर रहे हैं वो लोग क्या तर्क देते हैं, वो क्या रीजन देते हैं, वो क्या बात कहते हैं, आइए उसको जानते हैं। अमेरिका इस बात को जानता था कि जापान आत्मसमर्पण करने वाला है। तो सोवियत संघ के जितने भी समर्थक हैं, सोवियत संघ के लोग, सोवियत संघ के नेता, सोवियत संघ के समर्थन देश, वो ये कहते हैं कि अमेरिका को तो इस बात का पता था कि जापान आत्मसमर्पण करने वाला, सरेंडर करने वाला है। जब सरेंडर करने ही वाला है तो फिर बम गिराने की आवश्यकता क्यों थी? ऐसे में बम गिराना गैर जरूरी था। तो सोवियत संघ कहता है कि अमेरिका को पता लग चुका था कि जापान आत्मसमर्पण करेगा, सरेंडर करेगा, और जब पता ही चल गया कि सरेंडर कर देगा तो फिर बम गिराने की क्या आवश्यकता थी, क्यों बम गिराया, वाई? सोवियत संघ को एशिया तथा अन्य जगहों पर सैन्य और राजनीतिक लाभ उठाने से रोकना था। तो सोवियत संघ क्या कहता है कि इनका मुख्य उद्देश्य, अमेरिका वालों का मुख्य उद्देश्य युद्ध को खत्म करना नहीं था। युद्ध तो द्वितीय विश्व युद्ध तो खत्म ही हो चुका था, जापान तो आत्मसमर्पण करने के लिए रेडी था, बेचारा खुद सरेंडर करने आ रहा था, परंतु इन्होंने बम गिरा करके जापान को बर्बाद नहीं करा। इन्होंने मुख्य उद्देश्य क्या था, सोवियत संघ को एशिया और उसके अन्य जगहों पर सैन्य और राजनीतिक लाभ उठाने से रोकना, कि अपनी सेना की ताकत एशिया के देशों में दिखाना, वहां पर अपने हिसाब से नेताओं को बिठाना और वो समाजवाद साम्यवाद को फैलाए और उनकी विचारधारा को फैलाए, इस प्रकार के लाभ उठाने से रोकने के लिए क्या करा, जापान पे बम गिराया गया। अब यहां से क्या हुआ, जब जैसे ही जापान पे बम गिरा दो बातें सामने आई। पहला तो अमेरिका पावरफुल है, दूसरी बात जब अमेरिका के साथ ही सोवियत संघ के मित्र राष्ट्र ने बम गिराया, किसने गिराया, मित्र राष्ट्र ने, तो एक क्या हो गया कि सोवियत संघ के प्रति छवि खराब हो गई कि देखिए सोवियत संघ भी हमारा नहीं है, कोई हमारा नहीं है। अगर हो सकता है सोवियत संघ एशिया एशिया करता है तो हो सकता है वो रोक लेता, मना कर देता कि जापान पे बम मत गिराओ, पर सच में तो बात यह थी कि अमेरिका ने पूछा ही नहीं था।
अमेरिका ही सबसे बड़ी ताकत है। तो ये क्या कह रहे हैं सोवियत संघ वाले कि ये दिखाने की कोशिश करी गई है बम गिरा के कि अमेरिका ही सबसे बड़ी ताकत है, अमेरिका से बड़ा कोई नहीं है, अमेरिका से ज्यादा पावरफुल कोई नहीं है। आप एक एक घटना को समझते हुए चलिएगा। देखिए, अगर मैं ये कहूं कि 1914 से 18 तक प्रथम विश्व युद्ध चलता है, इस विश्व युद्ध में धीरे-धीरे यूरोप गिरावट पर आना शुरू हो जाता है। यहां से हम कह सकते हैं कि यूरोप की गिरावट होती है और अमेरिका का धीरे-धीरे राइज होता है। यूरोप में भी विशेष करके मैं ब्रिटेन का नाम लूंगा। ब्रिटेन के बहुत सारे उपनिवेश थे, बहुत ताकतवर था ब्रिटेन, परंतु अब 1914 से 1918 प्रथम विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन धीरे-धीरे डाउनफॉल की तरफ जाएगा और अमेरिका धीरे-धीरे राइज होता जाएगा, तो आगे बढ़ता जाएगा। 1918 के प्रथम विश्व युद्ध के बाद यूरोप के ज्यादातर देशों को जो कर्जा देकर के उनको संवारा है, उनको वापस से खड़ा करा है, वो अमेरिका ने खड़ा करा है। 1920 तक अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा कर्जदाता देश था, दुनिया को सबसे ज्यादा कर्ज अमेरिका दे रहा था। मतलब अमेरिका धीरे-धीरे पावरफुल बनता जा रहा था। अमेरिका ने जर्मनी को सपोर्ट कर करके जो 1919 में जो वर्साय की संधि हुई, जिसके तहत जर्मनी पे खूब सारा पैसा थोपा गया कि वो मित्र राष्ट्रों को सौंपे क्योंकि वो युद्ध में हार चुके हैं जर्मनी, उसको भी अमेरिका ने कम करवाया। इतना अमेरिका पावरफुल हो चुका था, अमेरिका ने खूब पैसा देकर के उनका सारे यूरोप के देशों को फिर से खड़ा करने की कोशिश करी। तो पहले से ही क्या था कि अमेरिका का यूरोप के देशों पर तो वैसे ही एहसान था, खूब एहसान था कि हाँ भैया देखो हमने तुम्हें प्रथम विश्व युद्ध के बाद खड़ा करा, नहीं तो तुम्हारी कैपेसिटी नहीं थी खड़ा होने की। अब उसके बाद क्या होता है, 1929 में एक ऐसा दौर आता है जब पूरी दुनिया में उथल-पुथल मच जाती है। वो दौर आता है महामंदी का। महामंदी में सब कुछ धाराशाही हो गया, ज्यादातर बैंक बंद हो गए, कंपनियां गिर गई, सब कुछ हो गया। यह महामंदी का जो दौर चला 1929 से 1933 तक चला, 1929 से 1933 तक चला। 1933 के बाद फिर धीरे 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 अर्थव्यवस्था खड़ा होना शुरू हुई। फिर अमेरिका पावरफुल बना। अमेरिका के पावरफुल के साथ साथ सोवियत संघ उस समय ज्यादा पावरफुल था। सोवियत संघ इसलिए ज्यादा पावरफुल था अमेरिका की तुलना में क्योंकि इस वाले दौर में जब पूरी दुनिया की हालत खराब हो रही थी, सोवियत संघ पूरी मजबूत के साथ खड़ा था। उनके वहां पर पत्ता भी नहीं हिला, जैसे देश पहले चल रहा था वैसे ही चल रहा है, जितने में पहले चीज मिल रही थी उतने में मिल रही, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। क्यों? क्योंकि उन्होंने समाजवादी व्यवस्था को अपना रखा था। तो सोवियत संघ पावरफुल था और उस समय सोवियत संघ में रूल चल रहा था स्टालिन का। स्टालिन आप कह सकते हो, स्टालिन एक तरह से जोसेफ स्टालिन जो है वो दूसरा तानाशाह है, बिल्कुल हिटलर की तरह। और ये कहा जाता है कि हिटलर से भी ज्यादा बड़ा तानाशाह स्टालिन था। स्टालिन के खूब पावरफुल हो गया, सोवियत संघ बहुत ज्यादा पावरफुल बनता जा रहा था और इतना पावरफुल बन गया कि अमेरिका, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति उस स्टालिन के साथ बैठ करके मीटिंग करा करते थे। स्टालिन के साथ बैठ करके दुनिया के ताकतवर देशों की मीटिंग करना मतलब सोवियत संघ का वर्चस्व बढ़ना, सोवियत संघ की ताकत बढ़ना। फिर 33 के बाद अमेरिका धीरे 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 सोवियत संघ भी आगे बढ़ रहा, आगे बढ़ रहा और फिर ऐसे ही धीरे आते आते उनचालीस में ऐलान हो जाता है द्वितीय विश्व युद्ध का। 1939 में सेकंड वर्ल्ड वॉर का ऐलान हो गया। सेकंड वर्ल्ड वॉर हुई 1945 तक चली और जब 45 तक सेकंड वर्ल्ड वॉर चलती है और फिर उसके बाद शुरुआत हो जाती है शीत युद्ध की शुरुआत हो जाती है। अमेरिका सबसे बड़ी ताकत बनना शुरू हो जाता है और 45 तक आते आते थोड़ी बहुत जो ताकत बची थी ब्रिटेन में, फ्रांस में, जर्मनी में, इटली में, सारी ताकत खत्म हो गई, क्योंकि अमेरिका तो यहीं से 1918 के बाद से धीरे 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 ऊपर उठने लगा था और बाकी यूरोप गिरने लगा था। पर 45 तक तो फिर भी यूँ लाठी के बल चल रहे थे कैसे ना कैसे यूँ धीरे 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 धीरे, परंतु अब तो सारी जो ताकत उनकी खत्म हो गई, सारा पैसा युद्धों में खत्म हो गया, ठीक है। उपनिवेश अब उनसे धीरे धीरे आज़ाद होते जा रहे थे, जहां से वो पैसा लूटते थे, तो बहुत बुरी हालत यूरोप के ज़्यादातर देशों की हो रही थी। अब बस दुनिया में दो ही ताकतवर देश थे, एक अमेरिका था और एक सोवियत संघ था। अब जिसको अपने आप को बचाना है वो या तो अमेरिका अमेरिका जपे या सोवियत संघ सोवियत संघ जपे, मतलब सोवियत संघ के साथ चले जा या अमेरिका के साथ चले जा, अगर अपने आप को सुरक्षित चाहते हो तो। और दूसरा यह भी है कि अगर आपने एक टीम को चुन लिया तो दूसरी टीम की आप पर नजर है और वो कभी भी आप पर अटैक कर सकती है। बड़ी ही खतरनाक स्थिति यहां पर हो जाती है। वो खतरनाक स्थिति में भारत किसको चूज करता है वो भी हम लोग देखेंगे। आप जानते हैं कि अमेरिका के समर्थकों का क्या तर्क था। ये तो सोवियत संघ वालों ने बोल दिया बम गिराना जरूरी नहीं था, अमेरिका ताकतवर है, सोवियत संघ को रोकना चाहता था इसलिए। पर अमेरिका वाले क्या कहते हैं, युद्ध को जल्दी से जल्दी समाप्त करने तथा अमेरिका और साथी राष्ट्रों की आगे की जनहानि को रोकने के लिए परमाणु बम गिराना जरूरी था। अमेरिका ने सीधा सा स्पष्ट जवाब दिया, बोले युद्ध को खत्म करना जरूरी था और जल्दी खत्म करने के लिए जापान पे परमाणु बम गिराना जरूरी था। अगर हम परमाणु बम ना गिराते हैं तो क्या होता, और भी जनहानि होती, और भी धनहानि होती। किसकी? बोले अमेरिका की। बोले अमेरिका की भी होती और जितने भी मित्र राष्ट्र के देश हैं सबकी होती। तो बोले ये हमने सिर्फ हमारे लिए नहीं करा, ये तो सबके भले के लिए करा है कि आगे किसी भी देश को किसी प्रकार की कोई हानि ना हो और युद्ध खत्म हो जाए और दुनिया में शांति स्थापित हो। मैं आपको बता देना चाहता हूं, जो अमेरिका का चेहरा हमें एक देखने को मिलता है कि वो बड़ा ही प्रोटेक्टर है, सबकी रक्षा करता है, बहुत सोचता है, ऐसी बात नहीं है। 1970 के दौर की बात है, वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, ये वाले देश पूर्ण रूप से समाजवादी और साम्यवादी देश थे। यहाँ पर अमेरिका ने सिर्फ और सिर्फ अपनी विचारधारा को फैलाने के लिए खूब आतंक मचाया, खूब बमबारी करी है, खूब लोगों को मारा है, बहुत बुरी स्थिति करी है। कहा जाता है कि इतने बम तो युद्धों में भी नहीं गिरे थे जितने बम वहां पर गिराए गए। ठीक है, तो अमेरिका का भी इतना कोई साफ क्लीन चिट नहीं कह सकते कि बहुत ही बेहतर है। अमेरिका हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक अपने जो फायदे हैं, अपने जो इंटरेस्ट है, उनको देखता है। वैसे हर देश देखता है, पर अमेरिका जितना कोई नहीं देखता। अमेरिका, और वैसे ये भी है कि अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध दोनों बार उसको उकसाया गया है। प्रथम विश्व युद्ध में भी उसको इन्वॉल्व करा गया और सेकेंड वर्ल्ड वॉर का भी हमने देखा, वहां तक ठीक था। परंतु फिर बाद में जब एक बार उसको मजा आ गया कि नहीं अब तो मैं शक्तिशाली बन ही चुका हूं, तो अब तो हम हमारा ही राज करेंगे, उसको भी मारेंगे, उसको भी मारेंगे। दोनों ही देशों ने अपनी विचारधारा को फैलाने के लिए काफी हिंसा फैलाई है। नोट, विश्व युद्ध की समाप्ति के कारण कुछ भी हो, वैश्विक राजनीति के मंच पर दो महाशक्तियों का उदय हो गया। देखो अब विश्व युद्ध की समाप्ति का कारण चाहे कुछ भी हो, कुछ भी मान लो आप कि भाई जापान खुद ही सरेंडर कर देता, अगर बम नहीं गिराते तो भी कर देता, अमेरिका ने बम गिरा दिया इसलिए सरेंडर कर दिया, कोई भी कारण के कारण द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया, हमें उससे कोई मतलब नहीं, बस खत्म हो गया। पर इस विश्व युद्ध का जो परिणाम आया वो परिणाम यह आया कि वैश्विक राजनीति पर अगर हम पूरे वर्ल्ड की politics में अगर बात करें तो दो महाशक्तियों का उदय हुआ।
दो सुपर पावर निकल करके आए, और दो सुपर पावर कौन कौन सी थी? एक यूएसए और एक यूएसएसआर। ये दो सुपर पावर निकल करके आई, ठीक है, और इन दोनों सुपर पावरों में ताकत तो बराबर थी परंतु विचारधारा अलग अलग थी। अगर हम इससे पहले देखें, ब्रिटेन, फ्रांस, ये सब ताकतवर देश थे, परंतु सबकी कहीं ना कहीं विचारधाराएं सेम थी, इनकी आइडियोलॉजी सबकी सेम थी। परंतु अब यहाँ पे एक अलग ही दृष्टि देखने को मिली हम लोगों को कि दोनों ताकत तो बराबर है परंतु विचारधाराएं अलग अलग है, और इस विचारधारा की एक बड़ी लड़ाई चलने वाली थी, अमेरिका और सोवियत संघ। महाशक्तियों की ताकत, अब इनकी महाशक्तियों की ताकत तो जाने कितने पावरफुल है, ठीक है। हमने महाशक्ति का है, सिर्फ और सिर्फ शक्तियां नहीं, महाशक्ति का बहुत ज्यादा पावरफुल है। तो इनकी एक कौन सी पावर है, इससे क्या ताकत है इन लोगों में? विश्व की किसी भी घटना को प्रभावित कर सके। देखो अब पूरे विश्व में कोई भी घटना उसको प्रभावित करने की ताकत है यूएसए में और यूएसएसआर में। अगर कहीं पर भी कुछ होगा वहां पे अमेरिका और सोवियत संघ इन्वॉल्व कर रहा है तो मतलब एक बहुत बड़ी बात है, आपको वो बात कहीं ना कहीं आप दबाव में मान करके मानो, भाई कैसे भी मानो पर मानोगे, वो किसी भी घटना को प्रभावित कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, उन्नीस सौ इकहत्तर की बात करते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान की लड़ाई होती है। क्यों होती है? बांग्लादेश को आजाद कराने के लिए। ये हम पढ़ेंगे, जो स्वतंत्र भारत की राजनीति वाली किताब है उसमें पढ़ेंगे। तो अमेरिका के एक मंत्री पाकिस्तान से मीटिंग करते हैं, मुलाकात करते हैं और करते हैं, और जैसे ही खबर भारत सरकार को लगती है, इंदिरा गांधी जी को लगती है, तो इंदिरा गांधी जी सोवियत संघ के साथ 20 साल की ट्रीटी करती है, संधि करती है। अब जैसा ही युद्ध छिड़ता है तो अगर अमेरिका पाकिस्तान को सपोर्ट करता है तो सोवियत संघ इंडिया को सपोर्ट करने के लिए तैयार खड़ा था। तो यहां से क्या था कि दोनों शक्तियों का इन्वॉल्वमेंट आ गया कि विश्व में कोई भी घटना होती है दोनों। आप आज भी कहीं ना कहीं देखो ना, आज भी अमेरिका कुछ बोलता है, और देखिए 1945 से इक्यानवे तक दो शक्तियां हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद एक ही शक्ति देखने को मिली, अमेरिका। आज अमेरिका कुछ बोलता है तो उसकी बात का प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अमेरिका कह रहा है यहाँ पे कुछ होने वाला है या कुछ ऐसा होने वाला है, दो देशों को समझाए इसके लिए अमेरिका आता है, ऐसा है, तो थोड़ा सा अमेरिका का पावर बढ़ता है, वो किसी भी चीज को प्रभावित कर सकता है। पर इक्यानवे तक दोनों देश कर सकते थे। 1950 के दशक की शुरुआत में ही संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ ऐसे परमाणु बमों का परीक्षण कर रहे थे जिनकी क्षमता 10 से पंद्रह हजार किलो टन थी। देखो अब 1950 के दशक, 1950 के दशक का मतलब हो गया 1950 से लेकर के 1960 तक का जो दौर है उसकी 10 सालों की बात करी गई है। संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ ऐसे परमाणु बमों का परीक्षण कर चुका था, ऐसे परमाणु बमों की टेस्टिंग कर चुका था जिनकी कैपेसिटी 10 से पंद्रह हजार किलो टन थी, ठीक है, 10 से पंद्रह हजार किलो टन थी। अभी देखिए हम इसमें आगे और पढ़ेंगे। शीत युद्ध के कारण, अब ये शीत युद्ध हुआ तो हुआ क्यों, क्या क्या कारण थे? और देखिए जो जापान पे जो बम गिराए गए थे ना वो तो और भी कम कैपेसिटी के थे, ठीक है। तो अब सोचो उन्होंने इतना नुकसान पहुंचाया तो ये और कितना नुकसान पहुंचा सकते थे।
अमेरिका और सोवियत संघ का महाशक्ति बनने की होड़। अब ये शीत युद्ध हुआ क्यों? दोनों ने अपने ईगो पे ले लिया, हम पावरफुल है, हम पावरफुल है, हम पावरफुल है। देखिए, चाहे लड़ाई देश में हो और चाहे देशों के बीच में हो, लड़ाई चाहे घर में हो चाहे समाज में हो, कहीं पर भी हो ना, लड़ाई का एक मुख्य कारण होता है मैं श्रेष्ठ हूँ। ये लड़ाई का मुख्य कारण आप कहीं पे भी देख लीजिए। हम आज कहते हैं ना कि भाई समाज में जाति के आधार पर लोगों में कट्टरता बढ़ रही है, समाज में इस वर्ग में कट्टरता बढ़ रही है, परिवार में जो लड़ाई हो रही है वो इसलिए, सब में क्यों कि हम श्रेष्ठ हैं, बस हमसे दूसरा नहीं कोई। जब तक हमें श्रेष्ठ कहता रहे सब बढ़िया। आज इस, आज घर में बड़ा भाई छोटे भाई को आसानी से क्यों मारता है? मैं बड़ा हूं, मेरी बात मान, मेरे हिसाब से चल, मेरे हिसाब से होना चाहिए। वो श्रेष्ठता वाला भाव आता है ना, बस वहीं से क्या हो जाता है, विध्वंस की शुरुआत हो जाती है, वहीं से लड़ाई होना धीरे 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 शुरू हो जाता है। यहां पर भी यही हुआ है, अमेरिका या सोवियत संघ में दोनों में ये ईगो आ चुका था, नहीं साहब मैं श्रेष्ठ हूं, हम पावरफुल हैं, अमेरिका से ज्यादा पावरफुल कौन हो सकता है? वो कहते हैं सोवियत संघ से ज्यादा पावरफुल कौन हो सकता है। दोनों के बीच में महाशक्ति बनने की होड़ चल रही है, मन ही मन नहीं नहीं हमसे ज्यादा पावरफुल कोई नहीं है, और अच्छा हम पावरफुल है तो हम दिखा देंगे, तुम एक बम फेंको हम दो फेंकेंगे, तुम दस को मारोगे हम सौ को मारेंगे। ये जो ताकत है ये कि भाई हम महाशक्ति बनने वाले, इस बस इसी ने पूरा शीत युद्ध चलाया। परमाणु बम होने से वाले विध्वंस की मार झेलना किसी भी राष्ट्र के बूते की बात नहीं थी, और परमाणु बम से जो होने वाला नुकसान है उसकी मार झेलना किसी भी राष्ट्र के बूते की बात नहीं थी, किसी के लिए भी आसान बात नहीं थी। परमाणु हथियार हो कि वे एक दूसरे को असहनीय क्षति पहुंचा सके तो ऐसे में दोनों के बीच रक्त रंजित युद्ध होने की संभावना कम हो जाती है। देखो अब इस लाइन को मैं पहले आपको थोड़ा सा आसानी से समझाता हूँ। जैसे मान लो दो बड़े बड़े पहलवान हैं, दोनों के बीच में लड़ाई, खतरनाक लड़ाई। अब क्या होगा, दोनों लड़ाई करने से बचेंगे, क्योंकि उसको पता है जैसे मैं एक्स और वो वाई, एक्स को पता है कि यार अगर मैंने वाई को कहीं भी, भी मार दिया ना तो भाई छोड़ेगा नहीं, पकड़ पकड़ के मारेगा, क्योंकि ताकतवर है भाई साहब, खूब सपोर्टर है उसके भी। और वाई को लगा यार भाई मैंने उसको छेड़ दिया ना, कभी भी हाथ लगा दिया तो भाई छोड़ेगा नहीं, उसके भी बहुत सपोर्टर है, वो ताकतवर है। तो क्या हुआ, ये जो डर बना हुआ ना, नहीं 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 मैंने मारा तो वो और मारेगा, उसने मैंने मारा तो वो और मारेगा, ये जो डर बना हुआ ना, इस डर से क्या होता है कभी कभार बड़ी लड़ाइयां रुक जाती हैं। और क्या होता है, जैसे मान लो एक्स बहुत ज्यादा ताकतवर है और वाई बहुत कमजोर है, तो लड़ाई आसानी से हो जाएगी। एक्स को पता है कभी भी मार के भाग जाओ कुछ नहीं करेगा, ठीक है, पर वो अपनी तरफ से प्रयास करेगा, थोड़ी बहुत लड़ाई होगी, थोड़े बहुत लोग मर जाएंगे, पर लड़ाई होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। पर जब दोनों पावरफुल है तो बचेंगे लड़ाई से, नहीं नहीं भाई लड़ना नहीं है, हाँ डर तो बना कर रखोगे अपनी पावरफुल है, पर लड़ना नहीं है, जहां तक हो सके पहले आगे से लड़ाई की शुरुआत मत कर देना भाई, बर्बाद हो जाएंगे। तो अभी यहां पर भी यही है, अमेरिका भी पावरफुल और सोवियत संघ भी पावरफुल। अमेरिका ये सोचे कि नहीं नहीं भाई सोवियत संघ वालों को मत छेड़ना, खूब परमाणु बम है, फोड़ने लगे तो बचेंगे नहीं। सोवियत संघ वाले भी सोचते हैं अमेरिका को मत छेड़ना, परमाणु बम फोड़ने लगे तो बचेंगे नहीं। तो जब ये परमाणु बम क्या होगा, असहनीय क्षति पहुंचा सकता है, क्षति मतलब नुकसान, ऐसा नुकसान जो हम उसको सहन ना कर सके, जिसको बर्दाश्त ना कर सके, ऐसा नुकसान ये परमाणु बम पहुंचा सकते हैं। और जब दोनों के पास ये परमाणु बम है, दोनों के पास ताकतवर है, दोनों ही बहुत ज्यादा ताकतवर है, दोनों ही महाशक्तियां हैं, तो इसके कारण क्या है, जो रक्त रंजित, जो लूह लुहान कर दे, एक दूसरे को मार दे, भयंकर वाली जो लड़ाई चले, उस युद्ध को होने की संभावना कम कर देता है। क्यों? क्योंकि दोनों ही ताकतवर है, दोनों को पता है जो हथियार मेरे पास है वो हथियार उसके पास भी है, दोनों को पता है जितने सपोर्ट मेरे में है उसमें उसका सपोर्ट उतना भी है, जितनी ताकत मुझ में है उतनी ताकत उसमें भी है। और स्टार्टिंग के टाइम पीरियड में तो उन्नीस सौ बावन तिरपन तक तो शायद स्टालिन ही रहता है, फिर स्टालिन के बाद निकिता खुश्चेव का टाइम आता है, तो वैसे ही स्टालिन का तो दबदबा था। उकसावे के बावजूद कोई भी पक्ष युद्ध का जोखिम मोल लेना नहीं चाहेगा, क्योंकि युद्ध से राजनीतिक फायदा चाहे किसी को भी हो, लेकिन इससे होने वाले विध्वंस को औचित्यपूर्ण नहीं ठहराया जा सकता। देखो अब इसमें क्या है कि भाई उकसा रहे हैं बार बार में, लड़ भाई लड़, hit me hit me hit me ऐसे कर रहा हूं मैं, पर बोले यार भाई मारना नहीं है, क्योंकि पता चल गया वो उकसा रहा जान पूछ के, अगर एक बार मार दिया लड़ाई शुरू हो गई तो वो भी फोड़ेंगे और अपन भी फोड़ेंगे, खूब नुकसान होगा। अब इससे चाहे राजनीतिक फायदा किसी का ही हो, भाई पूरे विश्व पे राज हो, ठीक है, खूब हो, परंतु विश्व पे राज करने से पहले बचने भी तो चाहिए ना। <laughs> कल को पता चला हमारे ही यहाँ पे टाटा टाटा बाय बाय हो गया, फिर हम किस पे राज करेंगे, वो दूसरा ही राज कर रहा, तो ऐसा नहीं, बच करके रहो। एक चीज आपको और बताता हूँ, यहाँ पर क्या हुआ, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में अमेरिका एक संगठन बनाता है जिसको कहा जाता है NATO, North Atlantic Treaty Organization. इसके बारे में हम आगे और पढ़ेंगे। नाटो बनाया गया, नाटो में यह कहा गया, उस समय बारह देशों को जोड़ा गया, बारह देश जोड़े गए और उसमें कहा गया कि अगर किसी एक देश पर अगर कोई भी अटैक करता है तो बारह देश मिलकर के जवाब देंगे, अगर कोई एक देश ने भी अटैक कर दिया तो हम बारह के बारह मिलकर के जवाब देंगे। जब इसकी खबर किसको लगी, सोवियत संघ को लगी, यार ये तो गुप्त में गठबंधन वठबंधन बना रहे हैं, सेना वेना बना रहे हैं, तो अपन भी कुछ करो। तो उन्नीस सौ पचपन में क्या करा गया, वॉर्सो संधि करी गई। वॉर्सो जगह का नाम है, वॉर्सो संधि या वॉर्सो पैक्ट कहा जाता है। अब इसमें भी वही बात कही इन्होंने कि भाई जो भी इस वार्सो पैक्ट में जिन जिन देशों ने हमारा साइन करा है उनमें से किसी एक पर भी वार हो गया तो हम सब मिलकर करके चैलेंज देंगे, हम सब मिलकर के उसके लिए लड़ेंगे। मतलब क्या है, आप कह सकते हो कि जो पूरा विश्व है वो दो भागों में बट रहा है। दो भागों में कैसे बट रहा है, जो नाटो की तरफ है मतलब उनमें से एक पर भी अटैक होते ही पूरा जवाब देंगे, और इधर एक पर अटैक होते ही तो भी पूरे जवाब देंगे। तो अब यहां पर देखो, हो सकता है कि जैसे मान लो भाई इनकी टीम में एक्स देश है और इनकी टीम में वाई देश है, बेचारा अमेरिका और सोवियत संघ चुपचाप बैठे हुए हैं, वो नहीं लड़ रहे, पर एक्स और वाई के बीच में लड़ाई हो जाए, हाँ? एक्स वाई को वाई एक्स को, तो अब इन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई तो लड़ाई सीधी सीधी किसके किसके बीच में आ गई, अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में आ गई। जैसे मान लो भाई दो पहलवान है, एक एक्स पहलवान है एक वाई पहलवान है। अब एक्स पहलवान का एक खास बंदा और उधर वाई पहलवान का एक खास बंदा, दोनों लड़ लिए तो अब गुस्सा किसमें आएगा, एक्स और वाई में, मेरे बंदे को मारा, तेरे बंदे ने मेरे बंदे को मारा, कैसे मारा, अब नहीं, अब लड़ाई हो जाएगी। तो इन दोनों के बीच में भी अगर उकसा रहे ना एक दूसरे को, तो दोनों कोशिश करें नहीं भाई मत लड़ो मत लड़ो, एक को बार बार उकसाया जा रहा, लड़ लड़ लड़, प्रभु नहीं, मैं लड़ना नहीं है, लड़ाई बड़े स्तर पे पहुंच जाएगी, छोटी सी बात बड़ी बन जाएगी। तो जब उकसाया जा रहा है ना तब भी थोड़ी सी शांति बना करके रखे। शीत युद्ध की सबसे बेहतर बात यही रही कि दोनों महाशक्तियों ने बड़े ही दिमाग से आसानी से धीरे धीरे चलते रहे और युद्ध को टालने की कोशिश करी। अब बात करते हैं अपरोध या रोक और संतुलन। दोनों ही पक्षों के पास एक दूसरे के मुकाबले और परस्पर नुकसान पहुंचाने की इतनी क्षमता होती है कि कोई भी पक्ष युद्ध का खतरा नहीं उठाना चाहता। इसी को क्या कहा जाता है? अपरोध कहा जाता है और इंग्लिश में डेटरेंस कहा जाता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि दोनों ताकतों के पास बराबर की ताकत है, दोनों बराबर पावरफुल है, दोनों के पास एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए बराबर शक्तियां हैं, बराबर परमाणु बम है, और ऐसे में दोनों ही युद्ध का खतरा नहीं उठाते, ऐसी टाइम अपरोध आ जाता है। मतलब दोनों को पता है अगर हमने छेड़ा तो वो हमें मारेंगे और हम उसने हमको छेड़ दिया तो हम भी मारेंगे। तो नुकसान पहुंचाने की क्षमता बराबर होती है, इसलिए युद्ध करते ही नहीं है, युद्ध का खतरा ही नहीं उठाना चाहते। पारस्परिक प्रतिद्वंदिता को न रोक सकी। पर देखो अभी जो अपरोध है ना, अपरोध में युद्ध तो चलता रहा, युद्ध तो रुक गया, युद्ध तो नहीं होगा भाई, जो रक्त रंजित लड़ाई वो तो नहीं हुई, परंतु पारस्परिक प्रतिद्वंदिता जो एक कहते हैं ना मन में रहता नहीं सब, वो जो होड़ मची हुई ना कि हम पावरफुल, वो तो है, उसको तो नहीं रोक सके। तो अपरोध ये एक मार्क्स में पूछ लिया जाता है बच्चों कि अपरोध क्या होता है, तो आप ये वाली जो डेफिनेशन है ये लिख दीजिएगा, और जैसे उसमें आप एक उदाहरण डाल दीजिएगा कि जैसे कि सोवियत संघ और अमेरिका के बीच का शीत युद्ध। अब बात करते हैं सैन्य विशेषताओं की, ठीक है, दोनों के पास जो मिलिट्री के क्या-क्या फीचर्स थे। इसमें दो महाशक्तियां और उनके अपने अपने गुट थे, ठीक है, जैसे मैंने बताया अमेरिका का नाटो और इनका वॉर्सो पैक्ट। अभी जब रशिया और यूक्रेन की लड़ाई चल रही थी तब भी नाटो की बात उठी थी। इन परस्पर प्रतिनिधि गुटों में शामिल देशों से अपेक्षा थी कि वे तर्कसंगत और जिम्मेदारी भरा व्यवहार करेंगे। देखो अब दोनों की टीमों के जो भी मेंबर्स थे, ठीक है, जैसे मान लो इसमें एक्स देश जुड़ा और इसमें वाई देश जुड़ा, इनसे भी उम्मीद थी कि भाई वो अच्छा व्यवहार करेंगे, तर्कसंगत व्यवहार करेंगे। तर्कसंगत या अच्छे व्यवहार का मतलब क्या है कि भाई तुम दोनों मत लड़ लेना कहीं, कहीं कल को तुम दोनों मत लड़ लेना, तुम दोनों की लड़ाई के चक्कर में ये दोनों भिड़ गए ना अमेरिका और यूएसएसआर, तो पूरे दुनिया में तबाही मचा देंगे। तो तुमसे भी उम्मीद करते हैं कि हाँ भाई देखो ठीक है, तू अमेरिका टीम है, मैं सोवियत संघ की टीम है, पर प्लीज यार शांति बनाए रखो, अपने तो मत लड़ो, निकल को इनकी लड़ाई में बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। आपसी युद्ध में जोखिम है क्योंकि संभव है कि इसकी वजह से दो महाशक्तियों के बीच युद्ध ठन जाए, हो सकता है हम दोनों लड़े तो महाशक्तियां लड़ने लग जाए। इस संदर्भ में जिम्मेदारी का मतलब था संयम से काम लेना और तीसरे विश्व युद्ध के जोखिम से बचना। जिम्मेदारी का अर्थ यही है कि संयम से काम लिया जाए, ज्यादा गुस्सा नहीं, कंट्रोल करो, उकसा रहे हैं जो कुछ कर रहे हैं कुछ नहीं है, थोड़ी देर को उकसाया है, अगर दोनों महाशक्तियां लड़ने पर आ गए ना तो पूरे विश्व को नुकसान होगा, सबको नुकसान होगा, तो इसलिए संयम से काम लो और तीसरे विश्व युद्ध से बचा जाए।
चलिए तो आज इतना ही, अपन एमसीक्यूज डिस्कस कर लेते हैं। जो अपने चार एमसीक्यूज थे लेक्चर वन में, है ना, question one, question two, question three, तो आंसर उनके हैं बच्चों, फर्स्ट का सी, सेकंड का डी, थर्ड का सी और इसका ए। ओके, एक बार आप और चेक कर लीजिएगा और कुछ हो गलती हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। आज के लिए आपके लिए क्वेश्चन है पहला, किन देशों द्वारा महाशक्ति बनने की होड़ ने शीत युद्ध को जन्म दिया था? ए है अमेरिका और सोवियत संघ, बी है सोवियत संघ और यूरोप, सी है यूरोप और जापान, डी है जर्मनी और फ्रांस। क्वेश्चन नंबर टू, धुरी राष्ट्रों की अगुवाई कौन कौन से देश कर रहे थे? जर्मनी, इटली, जापान, रूस, फ्रांस, जर्मनी, जापान, इटली और अमेरिका, जर्मनी, इटली और फ्रांस। बहुत ईजी है। क्वेश्चन नंबर थ्री, मित्र राष्ट्रों की अगुवाई कौन कौन से देश कर रहे थे? Germany, France, Italy, Germany, Italy, Japan, रूस, जापान, फ्रांस, अमेरिका, फ्रांस और रूस। क्वेश्चन नंबर फोर, अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा एवं नागासाकी पर कब बम गिराया? सन 1944 में, ऑप्शन बी सन 1945 में, ऑप्शन सी सन 1940 में और ऑप्शन डी सन 1942 में। क्वेश्चन नंबर फाइव, शीत युद्ध का प्रारंभ कब हुआ? ए 1944, बी 1945, सी 1946 और डी 1947। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शीत युद्ध के समय पूंजीवादी गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था? अमेरिका, चीन, फ्रांस या सोवियत संघ। ठीक है, तो आज के लिए अपना इतना ही। आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई समस्या हो, कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। और आज के लेक्चर में क्या समझ में आया, कितना अच्छा लगा, वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करवाइए। दोस्तों तक एज-, अच्छी एजुकेशन का ये जो प्लेटफॉर्म है उसको आप लोग पहुंचाइए। आपके बाकी कोई सजेशंस हो learnandsharearts के लिए, वो आप अ, कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। और पढ़ते रहिए, 12th बोर्ड की तैयारी करते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।